दोस्तों, मिठाइयाँ तो आपने बहुत खाई होगी और तरह तरह की खाई होगी, पर मैं जो मिठाई बनाने जा रही हूँ वह पूरे बिहार में फेमस है। इसके लिए सिरप बना लेते हैं। कुकर में एक कप चीनी डालेंगे और उसी कप से डेढ़ कप पानी डालेंगे। यह मिठाई बनाने में जितनी सिंपल है, खाने में उतनी ही टेस्टी है। 200 ग्राम Paneer लेंगे, इसके बड़े बड़े पीस काट लेंगे। शुगर सिरप को भी चेक कर लेते हैं, इसमें चीनी अच्छी तरह घुल गई है। अब इसमें हम Paneer के पीस को एक एक करके डालेंगे। Paneer के पीस को एक ही बार ना डालें, क्योंकि ऐसा करने से पानी का टेम्परेचर कम हो जाएगा और ये Paneer के पीसेस पानी में घुल जाएंगे। सारे पीसेस सिरप में डाल दें और पानी में अच्छी उबाल आने पर कुकर का ढक्कन लगा दें और इसे फ्लेम फुल ही रखें। प्रेशर आने लगे तो फ्लेम कम कर दें और 30 मिनट के लिए कम ही रहने दें। 30 मिनट हो चुके हैं।
गैस का फ्लेम बंद कर दिया था।
कुकर से प्रेशर निकल चुका है। अब ढक्कन खोल दें। देखिए हमारा Paneer का कलर चेंज हो गया है और ब्राउन कलर में हो गया है। अब गैस को ऑन करके इसके सिरप को थोड़ा जला देंगे। सिरप को हम गाढ़ा होने देंगे जिससे हमारे Paneer थोड़े सख्त हो जाए और इसका कलर भी थोड़ा डार्क ब्राउन हो गया है। अब गैस का फ्लेम बंद कर दें। पाँच मिनट इसे यूं ही ठंडा होने के लिए छोड़ दें। अब इसे छान लेते हैं और थोड़ी देर इसे यूं ही रेस्ट करने के लिए रख देंगे ताकि ये सख्त हो जाए। करीब आधा घंटा के लिए छोड़ दे इसे। आधा घंटा हो चुका है। देखिए हमारे paneer khurma बनकर रेडी हैं। ऊपर से जितने सख्त, अंदर से उतने ही जूसी और खाने में उतने ही स्वादिष्ट लगते हैं।